दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में मैंने crane किसे कहते हैं और crane कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में बताया था। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि mobilecrane कितने प्रकार के होते हैं और stationary crane कितने प्रकार के होते हैं। वैसे तो mobilecrane कई प्रकार के होते हैं, लेकिन उनके कुछ उदाहरण मैं आपको देकर समझाता हूँ। जैसे सबसे पहले truck mounted crane, वह crane जो ट्रक पर स्थित हो उसे truck mounted crane कहते हैं। दूसरा crawler crane, वह crane जो चैन पर स्थित रहता है तथा चारों तरफ घूमकर वह 360 डिग्री में सामान लोड उठा सकता है, crawler crane कहलाता है। All terrain crane, all terrain crane इसे रफ crane के नाम से भी जाना जाता है। अधिकतर मरुस्थलीय स्थानों पर या पहाड़ों पर इस crane के द्वारा काम किया जाता है। इसमें ऑपरेटर केबिन और crane को ड्राइव करने वाला केबिन एक ही होता है और उसमें ही सभी सिस्टम दिए रहते हैं। हाइड्रा या farana crane, इसे pickup and carry crane भी कहा जाता है। इसका प्रयोग अधिकतर छोटे-छोटे सामानों में को उठाने के लिए किया जाता है। चलिए अब आपको stationary crane के बारे में बताते हैं। stationary crane भी कई प्रकार के होते हैं, जिनमें से मैंने कुछ उदाहरण लिए हैं जिनको मैं आपको समझाता हूं। जिसमें सबसे पहले tower crane है। tower crane का उपयोग अधिकतर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कार्यों में किया जाता है। दूसरा gantry crane, gantry crane का उपयोग अधिकतर बंदरगाहों में किया जाता है। तीसरा eot crane, eot crane का काम अधिकतर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कार्यों या यार्ड में या किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसी सामान को शिफ्टिंग के लिए उपयोग किया जाता है। यह crane मोटर से चलता है और छोटे-छोटे सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर रखता है। ऑफशोर crane, ऑफशोर crane का प्रयोग अधिकतर समुद्री जहाज से सामान को उतारने के लिए किया जाता है। यह सिंगल बूम वाला crane होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।